हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल board Solution पे। आज के इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं का इंग्लिश विषय का सभी प्रश्नों के उत्तर देखने वाले हैं। इसके पहले कक्षा दसवीं के हिंदी और विज्ञान विषय के असाइनमेंट के प्रश्नों के उत्तर अक्टूबर माह के कंप्लीट हो चुके हैं। यदि आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो जल्दी से देख लीजिए और बाकी के असाइनमेंट के आंसर्स भी आपको चैनल पे मिल जाएंगे, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक जरूर कर दे। दोस्तों मैं अभी तक वीडियो शेयर नहीं करा हो तो शेयर कर दे ताकि आपके सभी फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। साथ ही मैं यहाँ पर आपको पीडीएफ किस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हो ये भी पूरी प्रोसेस बताने वाली हूँ। इसके लिए आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है। क्या सर्च करोगे? डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट बोर्ड जानकारी डॉट कॉम, जहाँ पर आपको असाइनमेंट की थ्री की अक्टूबर माह की सारे विषयों की सॉल्यूशन पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। आपको इन क्वेश्चंस का आंसर देना है। Make a list of Louis likes and dislikes. ठीक है, यहाँ पर उसकी पसंद और नापसंद लुइस के बारे में बताना है। एनी थ्री, कोई भी तीन, ठीक है, तीन मार्क्स का तीन में बताना है। चलिए इसका उत्तर हम देखते हैं, इसके बाद बाकी प्रश्नों का भी उत्तर हम देखेंगे। बाकी विषयों के असाइनमेंट के आंसर की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाकर देख लीजिए। आपको कुछ भी नहीं करना है, बस लिंक पर क्लिक करना है, आपको आंसर्स मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं। चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं। सबसे पहला हम लाइक्स के बारे में बात करेंगे, उसको क्या पसंद है, और दूसरा भी लाइक्स है, और बाकी दो उसको जो पसंद नहीं है ना डिसलाइक्स, ठीक है, नापसंद। Louis like to be in a regular classes, ठीक है, पहला हो जाएगा आंसर। दूसरा होगा Louis like to learn and try new things, likes यहाँ पर आ सकता है, मतलब उसे नहीं, यहाँ पर आपको क्या एस लगाना है लाइक्स में, क्योंकि यहाँ पर क्या आपका पसंद है उसे आ, सीखना और कोशिश करना, अच्छी चीज़ें के बारे में सीखना और कोशिश करना बहुत पसंद है, ठीक है, और वो रेगुलर क्लासेस लगाती हैं। Louis does not like social skills, Louis does not like speech, उससे भाषण भी पसंद नहीं है। ये आप इसमें से तीन लिखना है, तो कोई भी एक यहाँ पर आपको जो पसंद ना हो वो मत लिखिए। इसके बाद यहाँ पर आप चाहे तो कोई ये भी लिख सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, इसमें नंबर आपके नहीं कटेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में बताया है चूज द करेक्ट ऑप्शन। आपको इनमें से कोई करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। और ए है need special tube to breathe in the poem means they have problems with their dash organs. इसमें से आपको ऑप्शन करेक्ट चूज करना है, क्या होगा तो राइट आंसर होगा, तो आपका राइट आंसर होगा respiratory, option number D correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में जितने क्वेश्चन है सारे वन वन मार्क्स के हैं, तो इसके लिए रेस्पिरेटरी आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न है, इसके बाद है दूसरा बी नंबर का question, which game is not play by the children. इनमें से कौन सा यहाँ पर बच्चों के द्वारा नहीं खेला जाता? तो हाइड एंड सीक लुका छिपी भी खेलते हैं, क्लाइंबिंग ट्रीज पेड़ों पर चढ़ना भी खेलते हैं, और राइडिंग बाइक्स यानी बाइक चलाने वाला भी खेलते हैं, ठीक है। म्यूजिकल चेयर्स यहाँ पर, ठीक है, तो बाइक पर घूमना ये बच्चे नहीं करते, ठीक है, तो ये गेम जो है बच्चों के द्वारा नहीं खेला जाता है। राइडिंग बाइक्स मतलब वो बाइक पर चला के बाइक रेस तो नहीं करते हैं, इस कारण राइट आंसर होगा। म्यूजिकल चेयर मतलब गाना बनाकर जो हम चेयर में घूमते हैं, जैसे चेयर रखते हैं उसके आसपास बच्चे गाना लगा देते हैं और घूमते हैं, जो पहले चेयर पे बैठेंगे, ये भी बच्चों द्वारा गेम खेला जाता है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा है जिसको हम कुर्सी दौड़ भी बोलते हैं कई बार, तो राइडिंग बाइक्स जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए तीसरा क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर सी में, skin deep in the poem means, यहाँ पर इसका मीन्स क्या है, स्किन डीप मतलब आ, किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, तो आउटर अपीयरेंस के बारे में बात हो रही है, option number D right answer हो जाएगा। चलिए इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, write a letter to the editor of a newspaper expressing expressing your views about the condemned water supply in your area. You are Mamta Sharma या रवि शर्मा ऑफ भानपुरी धमतरी, ठीक है, धमतरी जिले से बताया है, आप भानपुरी में, भानपुरी से हो, आपका नाम रवि शर्मा या ममता शर्मा है। तो आप यदि गर्ल्स हो तो ममता शर्मा और बॉयज हो तो रवि शर्मा लिख सकते हो। आपके एरिया में जो वाटर सप्लाई है उसके बारे में आपको न्यूज़पेपर के जो एडिटर है उनको लिखना है, ठीक है, एक्सप्रेस करना है अपने अकॉर्डिंग टू व्यूज के अनुसार। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आप कितने लिखोगे, फोर मार्क्स का है तो उसको लिखेंगे हम। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का सॉल्यूशन इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले जैसे कि पता हो जाएगा भानपुरी धमतरी छत्तीसगढ़ टेंथ जनवरी 2010, यहाँ पर आप अपने अनुसार 2021 लिख देंगे, ये यहाँ पर अपने अनुसार डेट लिख देंगे, ठीक है। या फिर यहाँ पर आपका जो मंथ है अभी चल रहा है, जैसे अक्टूबर है तो अक्टूबर का, या फिर नवंबर में लिखना चाह रहे हैं तो नवंबर का लिख देंगे, ठीक है। इतना हो जाएगा यहाँ पर पता। उसके बाद में क्या होगा, हम एडिटर को लिख रहे हैं तो to the editor Hindustan Times New Delhi. Subject क्या हमारा, हम किसको लिख रहे हैं, एडिटर को लिख रहे हैं, हिंदुस्तान टाइम्स के है जो न्यू दिल्ली में है इनका हेडक्वार्टर। सब content water supply in Bhanpuri Dhamtari, इसके बारे में हम यहाँ पर बताना चाह रहे हैं क्या यहाँ पर वाटर सप्लाई के बारे में, ठीक है, धमतरी के भानपुरी में। Sir, I would like to draw the kind attention of the concerned authorities through the column of your esteemed newspaper towards the towards the problem of bad condition of water supply in Dayal Bagh colony, ठीक है। दयाल बाग कॉलोनी में इस प्रकार से प्रॉब्लम जा रही है वाटर सप्लाई की, वो हम बता रहे हैं। Most of the time the taps remain, taps यानी नल, remain dry. The supply is made only two hours in the morning and one hour in the evening besides the water. ठीक है, सुबह यहाँ पर बता रहे हैं मॉर्निंग में क्या होता है, दो घंटे आता है और शाम को एक घंटा इवनिंग में। इज मडली एंड पॉल्यूटेड, जो कि पानी बहुत ख़राब और गंदा आता है, थोड़ा अलग सा आता है कलर में भी। Many resides fall sick there are, उससे बहुत सारी बीमारी हो सकती है। Complaints of jaundice and loose motions after drinking this water, loose motion की भी शिकायत हो रही है इसको पानी को पीने के बाद। In this connection we have complain to the local authorities but in vain. I therefore request the higher authorities to look into this matter and take necessary actions immediately. ठीक है, तो आपने यहाँ पर पूरी डिटेलिंग दे दी है कि आपके एरिया में किस प्रकार से वाटर सप्लाई को लेकर प्रॉब्लम जारी है और यहाँ पर आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना भी कर रहा है। उसके बाद थैंकिंग यू आ जाएगा और ये आपका पूरा लेटर एडिटर को कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री का बहुत बढ़िया सॉल्यूशन आपको इसमें लिख लेना है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, you are Madan Gupta, head boy of government higher secondary school Jagdalpur. ठीक है, आप जगदलपुर से हो, आपका नाम मदान गुप्ता है, आप क्या हो, हेड बॉय हो गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल किसके, जगदलपुर के। आपको एक नोटिस तैयार करना है, write a notice for the lost and found of your school notice board that you have lost your watch on the school playground.
ठीक है तो यहाँ पर आपको लास्ट और लॉस्ट और फाउंड का क्या लिखना है, एक नोटिस तैयार करना है, जिसमें यदि आपकी कोई खोई वाली चीज़ हो या पाई वाली चीज़ आपको मिली वाली होंगी तो उसके बारे में नोटिस होना चाहिए, आपकी क्या खो गई है, वॉच खो गई है, ठीक है, वॉच के बारे में आपको थोड़ा सा नोटिस तैयार करना है, ठीक है, चार अंक का है, इसका सॉल्यूशन हम देखते हैं, चलिए देखेंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन हो जाएगा, Rani Ahilya Devi senior secondary school Jagdalpur, notice lost lost lost, मतलब आप कुछ खो गया है, डेट यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग लिख देंगे कब खोआ था, ठीक है। A golden Titan wrist watch was lost near computer laboratory on, इतने तारीख को खोई गई थी हमारी जो है वॉच, यहाँ पर आपका 2020 आ जाएगा। ड्यूरिंग लंच हावर, ये आप अपने अनुसार डेट लिख लीजिए, ठीक है, डेट में कोई इश्यू नहीं है, आपको जो अपनी अच्छी डेट यहाँ पर लगे आपकी जब कोई है अपने अकॉर्डिंग बनाकर डेट लिख लीजिए। If anyone finds it please contact, यदि किसी को मिले मेरी जो वॉच है गोल्डन टाइटन वो खो चुकी है इतने तारीख को लाइब्रेरी में, सॉरी लेबोरेटरी में, कंप्यूटर लेबोरेटरी में, ठीक है, तो कंप्यूटर जब वहाँ पर वर्क कर रहे होंगे उस टाइम खो चुकी है, ठीक है, तो किसी को मिले तो कांटेक्ट कीजिए प्लीज़, इस प्रकार से आपको बताना है। Undersigned finder will be rewarded, मतलब जो खोज के लाएगा या जिसको मिलेगी उसको क्या मिलेगा, अवार्ड भी, मतलब थोड़ा बहुत पैसे वगैरह के बारे में है तो वो भी मिला जाएगा या फिर अवार्ड वगैरह। यहाँ पर Madan Gupta student of class tenth, मतलब class 10th का विद्यार्थी यहाँ पर बताया गया, ठीक है। तो ये पूरा आपका नोटिस बोर्ड इस प्रकार से तैयार हो जाएगा लॉस्ट के लिए, जो आपकी वॉच खो गई है उसके लिए, ठीक है। ये पूरा क्वेश्चन नंबर आपका फोर का कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे हम। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है write the correct form of infinitive, ठीक है। यहाँ पर आपको फॉर्म दी है इन्फाइनेटिव वर्ब्स वगैरह आपको जो है यूज करना है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ए में है we have dash our homework, we have do, यहाँ पर जो है डू की फॉर्म में वर्ब में है, इसको करेक्ट फॉर्म यूज करेंगे। बी में भी है my little brother is learning dash, ये आ जाएगा। इसके अलावा ऑप्शन नंबर बी में भी ए बी है और सी है, तीन आपको क्वेश्चन है, तीनों के क्वेश्चन में भी सब क्वेश्चन आपको दिए गए, ठीक है। तो तीनों क्वेश्चंस, तीनों कितने कितने मार्क्स के, A B C, A marks है का है टू, ये भी टू मार्क्स का है बी और सी भी टू मार्क्स का, मतलब कुल मिलाकर सिक्स मार्क्स का आपका क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। तो चलिए इसके आंसर्स देख लेते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट में ए का आंसर क्या हो जाएगा, we have to do our homework, right answer हो जाएगा, ठीक है, आपको लिख लेना है। इसके बाद बी नंबर का है तो इसमें राइट आंसर होगा my little brother is learning to walk, right answer हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ए नंबर के आपके हो गए टू मार्क्स के, उसके बाद बी नंबर के टू मार्क्स के, तो इसमें होगा give correct form of verbs given in the bracket, इसमें वर्ब की करेक्ट फॉर्म देना है। You should give up smoke, ठीक है, आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, स्मोकिंग आ जाएगा, राइट आंसर क्या होगा, स्मोकिंग। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, I like swim, तो I like swimming, ठीक है, मुझे तैरना बहुत पसंद है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे हम, स्मोकिंग और स्विमिंग आ जाएगा, ठीक है, वर्ब फॉर्म में I N G आ जाएगा। इसमें participle form of following verbs क्या आ जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए में क्या आ जाएगा, करेक्टेड, पार्टिसिपल फॉर्म इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट का करेक्टेड हो जाएगा पहले नंबर का। उसके बाद बी है सिंग, सिंग का करेक्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, संग हो जाएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिंग संग संग होता है, इसी प्रकार से संग इसका थर्ड फॉर्म में आ जाएगा, करेक्ट का भी करेक्टेड थर्ड फॉर्म में आ जाएगा। तो ये पार्टिसिपल्स फॉर्म होते हैं वर्ब के।
तो आज के इस वीडियो में हमने class 10th के इंग्लिश के पूरे कंप्लीट सॉल्यूशन देखे, Cg board assignment के October assignment माह के जितने आपको दिए गए थे पूरे क्वेश्चंस 5, तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर देखे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं करा हो अभी तक तो, और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपके सभी फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। इसके अलावा आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना करा हो तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि आपको सारे असाइनमेंट के आंसर्स कंप्लीट रूप से मिल सके। पीडीएफ के लिए आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है। क्या सर्च करोगे आप? डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट बोर्ड जानकारी डॉट कॉम, जिससे कि आपको पीडीएफ वहां पर बोर्ड जानकारी डॉट कॉम पर मिल जाएगी। असाइनमेंट के सारे विषयों की पीडीएफ अवेलेबल है। चलिए मिलते हैं वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नौ सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching.